आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। इस समय अमेजॉन पर सैमसंग के सभी लेटेस्ट टीवीज पर आपको काफी बड़ा प्राइस ड्रॉप देखने मिल रहा है। यूजुअली सैमसंग टीवीज के प्राइसेस ज्यादा कम नहीं होते हैं, दिवाली सेल में हमें थोड़े बहुत डिस्काउंट मिल जाते हैं, लेकिन आज जो डिस्काउंट मिल रहा है वो साल का सबसे बड़ा डिस्काउंट है सैमसंग टीवीज पर। तो इन शॉर्ट मेरा कहने का मतलब यही है कि अगर आप भी एक प्रीमियम ब्रांड की टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे थे, स्पेशली सैमसंग टीवीज लेने की प्लानिंग कर रहे थे, तो आज अभी बिल्कुल सही समय है टीवीज बाय करने का। आपको पांच से छह हजार रुपए तक का डिस्काउंट मिल रहा है और काफी अच्छा डिस्काउंट है, और शायद ही आपको आगे आने वाले टाइम में ऐसा डिस्काउंट सैमसंग की टीवीज पर देखने मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन से टीवीज पर कितना डिस्काउंट मिल रहा है और कैसे आप और भी एडिशनल थ्री टू फोर थाउजेंड का डिस्काउंट पा सकते हो बिना किसी कार्ड को यूज करे। ये मेथड भी मैं वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो लंबी है लेकिन स्किप करोगे तो वो मेथड आपसे मिस हो जाएगा। एंड सभी बाइंग लिंक्स जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बाकी वीडियो पसंद आए, वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। आइए चलिए वीडियो को यहां पर हम शुरू करते हैं। तो इस वीडियो को मैं जितना हो सके उतना सिंपल एंड शॉर्ट रखने की कोशिश करूंगा। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, यहां पर कुछ चीजें बता देना चाहता हूं। ऐसा जरूरी नहीं कि जो डिस्काउंट, जो प्राइसिंग मैं अभी बता रहा हूं वो हमेशा के लिए एप्लीकेबल हो। डिस्काउंट है, हो सकता है आज है कल नहीं है। सो इसलिए अगर आप वीडियो देख रहे हो तो तुरंत लिंक पर क्लिक करके देख लीजिए क्या डिस्काउंट अवेलेबल है या फिर नहीं, और अवेलेबल है तो तुरंत बाय कर लीजिए, बिकॉज तीन चार दिन बाद ये सेम डिस्काउंट मिलेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। ओके, तो यहां पर हम शुरू करते हैं सैमसंग के 32-inch tv से। तो यहां पर सैमसंग का जो वंडर एंटरटेनमेंट सीरीज है, 32-inch वाला वेरिएंट एचडी रेडी टीवी है, काफी अच्छा ऑप्शन है। इसकी प्राइसिंग नॉर्मली उन्नीस हजार से बीस हजार रुपए तक होती है, लेकिन सेल में ये आपको अठारह हजार रुपए का मिल रहा है। तो बीस हजार रुपए के प्राइस में अगर आप सैमसंग की 32-inch tv लेना चाहते हो तो wonder entertainment smart TV series consider कर सकते हो। इसमें सारे फीचर्स मिल जाते हैं, वॉइस असिस्टेंट, ब्लूटूथ वगैरह भी यहां पर आपको दिया गया है। बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज जो कि है सैमसंग की क्रिस्टल 4K सीरीज। काफी अच्छी टीवी है, बेजललेस डिजाइन मिलता है, काफी अच्छी पिक्चर क्वालिटी, काफी अच्छी ऑडियो क्वालिटी यहां पर मिलती है। सैमसंग के दो वेरिएंट्स है, Samsung crystal 4K and 4K Pro। अब आगे बढ़ने से पहले क्रिस्टल 4K और 4K Pro में डिफरेंस समझ लीजिए। दोनों टीवीज एग्जैक्टली सेम है। क्रिस्टल 4K और 4K Pro में डिफरेंस है सिर्फ रिमोट में बटन का। जो नॉर्मल 4K वेरिएंट है उसके रिमोट में आपको वॉइस असिस्टेंट का बटन नहीं मिलता है। जो 4K Pro वाला वेरिएंट है उसमें आपको वॉइस असिस्टेंट का बटन मिलता है। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको वॉइस असिस्टेंट बटन चाहिए या फिर नहीं चाहिए, उस हिसाब से आप क्रिस्टल 4K और क्रिस्टल 4K में चूज कर सकते हो। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहां पर शुरू करते हैं Samsung Crystal 4K से। यहां पर इसका जो 43-inch वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग अभी इस समय थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज है। एडिशनल डिस्काउंट यहां पर आपको मिलता है 2750 का। कैसे आप पा सकते हो? यहां पर आपको कूपन डिस्काउंट मिल रहा है, तो जब बाय नाउ के बटन के नीचे आप जाओगे तो आपको अप्लाई कूपन का ऑप्शन मिलेगा कुछ ऐसा।
आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो two thousand five seven fifty rupees आपको डायरेक्ट डिस्काउंट मिल जाएगा और इसकी इफेक्टिव प्राइस होगी thirty four thousand two fifty rupees. अब ये कूपन डिस्काउंट हमेशा अवेलेबल होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अगर आप ये वीडियो अपलोड होने के कुछ दिन तक देख रहे हो तो शायद आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा, और अगर नहीं मिलता है तो आपको थर्टी सेवन में टीवी मिल जाएगी। लेकिन मैं डिस्काउंट को कंसिडर कर रहा हूं और इसकी प्राइसिंग यहां पर thirty four thousand two fifty rupees निकल कर आ रही है, जो कि काफी एग्रेसिव प्राइस है। इस टीवी की प्राइसिंग जो है वो thirty eight thirty nine thousand rupees रखी गई थी जब ये टीवी लॉन्च हुई थी, और थर्टी फोर थाउजेंड में मिल रही है। काफी तगड़ी डील है स्पेशली सैमसंग के केस में। इसका जो 50 इंच वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग फोर्टी एट थाउजेंड है, कूपन डिस्काउंट three thousand seven fifty rupees का मिल रहा है, लगभग चार हजार रुपए का डिस्काउंट यहां पर मिल रहा है। और उसके बाद इसकी प्राइसिंग 50 इंच वाले वेरिएंट की प्राइसिंग forty four thousand two fifty rupees हो जाएगी। 55 इंच वाला वेरिएंट जिसकी प्राइसिंग फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज है, थ्री सेवन फिफ्टी रुपीज का कूपन डिस्काउंट मिल रहा है और इसके बाद इसकी इफेक्टिव प्राइसिंग जो है forty seven thousand two fifty rupees हो रही है। यहां पर जो आपको डिस्काउंट मिल रहा है, यहां पर कोई भी कार्ड वगैरह यूज करने की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट अप्लाई पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आपके पास क्रेडिट या फिर डेबिट कार्ड है और उसके ऊपर अमेजॉन पर डिस्काउंट मिल रहा है तो भैया सोने पे सुहागा है, आपको और भी और भी अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो क्रिस्टल 4K पर आपको ये सारी डील्स मिल रही है। अब बात करते हैं क्रिस्टल 4K pro series, जिसमें आपको वॉइस असिस्टेंट वाला बटन मिलता है। 43 इंच वाला वेरिएंट जिसकी प्राइसिंग 41,000 रुपीस होती है, इस समय 39,000 रुपीस का मिल रहा है। कूपन डिस्काउंट यहां पर आपको 2,750 का मिल रहा है। इसकी इफेक्टिव प्राइसिंग 36,250 निकल कर आ रही है। काफी अच्छी प्राइसिंग है। मैंने इस टीवी को 42,000 रुपीस तक बिकते हुए देखा है और ये सेम टीवी बिना किसी कार्ड के थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज में आपको मिल रही है। बहुत ही बेहतरीन डील है और कंप्लीट 4K स्मार्ट टीवी है, वॉइस असिस्टेंट भी आपको मिल जाता है। डेफिनेटली आप इस 43 इंच वाले को कंसिडर कर सकते हैं और बिल्कुल भी ये डील्स मत मत मिस करना अगर आप सैमसंग की टीवी लेना चाहते हैं। 50 इंच वाला वेरिएंट फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज का है, कूपन डिस्काउंट 3,750 का मिल रहा है। इफेक्टिव प्राइसिंग 50 इंच वेरिएंट की forty seven thousand two fifty rupees है। 55 इंच वाला वेरिएंट जिसकी प्राइसिंग फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज है, 3,750 का कूपन डिस्काउंट और इफेक्टिव प्राइसिंग 50,250 रुपीज। काफी तगड़ी प्राइसिंग है। इनफैक्ट मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मुझे लेना होता तो मैं अभी डेफिनेटली ले लेता। बाकी बात करते हैं यहां पर हम फ्रेम टीवी की। तो ये थे बजट टीवी सैमसंग के। अब यहां पर है फ्रेम टीवीज जो कि क्यूलेड टीवीज हैं और इनमें आपको जो है फ्रेम लुक भी मिलता है, यानी लाइफस्टाइल टीवीज है, उनको आप टीवी की तरह भी यूज कर सकते हो और एज अ आर्ट वर्क भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर फ्रेम टीवी का 43 इंच वाला वेरिएंट फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज में मिल रहा है। कूपन डिस्काउंट यहाँ पर आपको 1750 का मिल रहा है और इफेक्टिव प्राइसिंग है इसकी fifty seven thousand two fifty rupees. Once again काफी अच्छी प्राइसिंग है। ये जो 43 इंच वाला वेरिएंट है ये सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज में लॉन्च हुआ था और अब आपको सिर्फ फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज में मिल रहा है। काफी अच्छी डील है। 50 इंच वाला जो वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग सेवेंटी फोर थाउजेंड रुपीज है and after coupon discount of seventeen hundred fifty rupees इसकी इफेक्टिव प्राइसिंग हो जाती है Seventy two thousand two fifty rupees, जो कि वंस अगेन काफी अच्छी प्राइसिंग है। बात करते हैं मेरे फेवरेट वेरिएंट की, जो कि है the frame 55 inch screen size के साथ 89,000 रुपीस की प्राइसिंग है। कूपन डिस्काउंट के बाद इसकी जो इफेक्टिव प्राइसिंग है 87,250 रुपीस हो जाती है, जो कि मेरे हिसाब से काफी अच्छी प्राइसिंग है। और ये जो 55 इंच वाला वेरिएंट है ये मेरा फेवरेट है बिकॉज ये PS5 रेडी है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको मिल जाता है, काफी अच्छी पिक्चर एंड काफी अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिलती है। तो सैमसंग के इन टीवीज पर आपको काफी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। अब कितना अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है ये बताने की जरूरत नहीं, आपको पता चल चुका है। सो, इन सभी टीवीज की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। जिन भी टीवीज को मैंने आज वीडियो में डिस्कस किया है ये सभी टीवीज एक अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं। आप चाहें इनमें से कोई भी टीवी ले लें, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी in terms of picture, audio quality and performance. बाकी after sale service and quality के बारे में आपको डाउट नहीं होना चाहिए बिकॉज ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये सैमसंग की तरफ से हैं। सैमसंग जो है काफ़ी बड़ा ब्रांड है और काफ़ी प्रीमियम ब्रांड है और इनकी सर्विस वगैरह भी इंडिया में काफ़ी अच्छी है। सभी टीवीज के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है मैंने, तो आप वहां से बाय कर सकते हो। जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बाय कर लो बिकॉज डिस्काउंट कब तक रहेगा ये कुछ कहा नहीं जा सकता। और एक दवा, एक और एक सवाल आएगा आपका कि आखिरकार प्राइस ड्रॉप क्यों हो रहा है टीवीज पर। इसके पीछे रीजन ये है कि 2022 के नए टीवीज आने वाले हैं, अभी उनको आने में टाइम है, 3 से 4 महीने हो जाएंगे, लग जाएंगे मतलब, और इस वजह से प्राइसेस थोड़े थोड़े ड्रॉप होना शुरू हो चुके हैं। तो सवाल आपका ये आएगा कि भैया <laughs> 2022 का वेट करें या फिर 2021 वाले ले लें। देखिए ये जो बजट टीवी है सैमसंग के, इनमें ना नया ज़्यादा अपग्रेड नहीं आता। अगर हम कंपेयर करें 2020 वाले को 2021 से, 2021 को 2022 से, तो बहुत बड़ा अपग्रेड नहीं मिलता है टीवीज के अंदर। ऑलमोस्ट सभी चीज़ें सेम ही रहती है। इवन अगर हम बात करते हैं 2021 वाले वेरिएंट की, तो उनमें कुछ चीज़ें जो है वो अपग्रेड करने के बजाय डाउनग्रेड कर दी थी सैमसंग ने। तो मेरे हिसाब से न्यू वेरिएंट का वेट करने से अच्छा है कि आप अभी वाले वेरिएंट ले लीजिए, ये आपको काफी कम प्राइस पर मिल जाएंगे। अब नए वेरिएंट आएंगे उनकी प्राइसिंग और भी ज्यादा होगी, इससे अच्छा आप यही ले लें और उनमें ज्यादा कुछ नया आपको नहीं मिलने वाला है। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चल सके और उनके हाथ से भी ये डील मिस ना हो। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।